उत्तर प्रदेश परिवहन निगम की इसी इलेक्ट्रिक बस के अंदर कंडक्टर हरिकेश विश्वकर्मा का सर तन से जुदा करने की साजिश Laraib Hashmi ने की थी। बाकायदा कई दिनों तक इस वारदात को अंजाम देने के लिए उसने रेकी की कि यह बस किस स्टॉप पर कितनी देर के लिए रुकती है और किस स्टॉप के पहुंचने पर इसके अंदर बेहद कम सवारियां होती है। बाकायदा रेकी की और उसके बाद शुक्रवार सुबह करीब साढ़े ग्यारह बजे के आसपास जब लारेब के इंजीनियरिंग कॉलेज को पार कर कर ये बस करीब आधा किलोमीटर आगे गई, तभी मौका पाते ही लारेब ने जो कंडक्टर हैं हरिकेश विश्वकर्मा, उनके ऊपर चापड़ निकालकर गर्दन पर कई वार कर दिए। आप देख सकते हैं इस वक्त बस के अंदर भी आपको जो खून के धब्बे हैं वो पूरी बस के अंदर कुछ इस तरीके से फैले नजर आएंगे। और ये सामने जो सीट नजर आ रही है इसी पर जो हरिकेश हैं वो बैठे हुए थे, टिकट काट रहे थे। उनके साथ में उनका एक जानकार भी बैठा था जिसने बीच बचाव किया और उसमें वो खुद भी घायल हो गया। और यही वजह थी कि जो हरिकेश विश्वकर्मा है उनकी जान बच गई, क्योंकि उस शख्स ने बीच बचाव किया। और उसके बाद जो Laraib Hashmi है वो धार्मिक नारे लगाते हुए इस बस से कूदकर फरार हो गया। बाकायदा प्लानिंग की थी लारेब ने, क्योंकि उसे पता था कि इलेक्ट्रिक बस है और इसके दरवाजे ऑटोमेटिक होते हैं। बस स्टैंड पर कुछ ही सेकंड बाद जो कंडक्टर है और ड्राइवर है वो दरवाजों को बंद कर देता है। बाकायदा इस तरीके से प्लानिंग करी कि बस के दरवाजे बंद ना हो पाए और उसी कुछ चंद मिनटों के अंदर ही वो अपनी वारदात को अंजाम देता है और उसके बाद धार्मिक नारे लगाते हुए मौके से फरार हो जाता है। शुरुआती जांच में पुलिस को लग रहा था कि कंडक्टर के साथ एक पुराना विवाद है पैसों को लेकर, लेकिन जिस तरीके से पुलिस की जांच धीरे-धीरे आगे बढ़ रही है, मामला बेहद संदिग्ध होता जा रहा है, क्योंकि हाईली रेडिकलाइज Laraib Hashmi नजर आ रहा है। लगातार पाकिस्तान में बैठे जो मौलवी है, दूसरे कट्टरपंथी और जिहादी एलिमेंट्स हैं, उनके वीडियो देखता है। atiqueahmed से इंस्पायर था। इतना ही नहीं, लगातार जो कट्टरपंथी वीडियोस हैं, जिहादी वीडियो हैं, वो, वो देख रहा था। ऐसे में पुलिस का शक अब इसी ओर जा रहा है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि ये एक छोटी मोटी घटना ना होकर एक बड़ी आतंकी वारदात हो। कैमरामैन मनोज अधिकारी और अपने सहयोगी मोइन खान के साथ वरुण जैन, ABP news, Prayagraj.